आप देख रहे हैं आरोगे ब्रमान्ड और मैं हूँ आपके साथ प्रयंका शर्मा दोस्तों आरोगे ब्रमान्ड कारिक्रम में हम रोज एक नई बिमारी के लिए आप विशय लेकर आते हैं ताकि आप अपने आपको स्वस्त रख सके और अपने जीवन में नई उमंग ला सके आज हम बात करेंगे सीजोफोनिया के बारे में जो लगबग हर साल दस लाख से अधिक लोग इसकी बिमारी के शिकार हो जाते हैं सौ में से हर एक इनसान अपने जीवन में कभी ना कभी सीजोफोनिया का शिकार हो जाता है आज हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे श्री-श्री एक हजाराट महामनलेश्वर अरोवेदचारे स्वामी भ्रमान पुरी जी महाराथ से तो आजि Ada कारी करम की शुरुवात करते हैं और उनका हार्दिक स्वागत करते हैं स्वामी जी आपका बहुत बहुत साहिए दोस्तों कारेकरम की शुरुवात से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूंगी अगर आप भी किसी बिमारी का इलाज पाना चाहते हैं और आपको उसका समाधान नहीं मिल पा रहा है तो परेशान ना हो, चिंतित ना हो सिर्फोन उठाइए हमें कॉल कीजिए उन नंबर्स पर जो लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर दिखाये जा रहे है आपको स्वामी जी की सलहा स्वामी जी का मार्क दर्शन सरूर प्राप्त होगा स्वामी जी जैसा कि आज हमारा विशे है सीजोफोर्निया तो सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ और हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे कि सीजोफोर्निया आखिर बिमारी है क्या दिखें सीजोफोर्निया मांसिक रोग में गिना जाता है और भारत में लगभग साड़े तीन परशन्ट लोगों को होता है सीजोफोर्निया का पेशेंट सयट करता है अखिन समिक अकाल मृति होती है अब जैसे सीजोफोर्निया पेशेंट पूर्ण रूप से एरिटेड होगा ब्रेन लैर्वा बीक होगा यह यैंशी आप माननि लिजे उसके साथ कितना भी मित्रवत वैवसर कर रहें उसको आप कितना भी हाडली अटेश्मेंट रखना चाहरे हैं, आप उसको कितना ही रिस्पेक्ट क्यों ना दे रहे हो, बट उसके दिमाग में फीलिंग हो चीए है कि यह मेरा सत्रू है, एक माइंड सेट हो चुगा है, तो उसको सत्रूवत दिखता है, यानि ब्रेन लारवा होता है, और मेडिकली एलोपेत में या अंग्रेजी मेडिसिन जितनी भी है, या होमियो में किसी में इसका इलाज नहीं है, आयर्वेद में इसका इलाज है, लेकिन इसको ट्रीट करने के लिए, मैं आपको एक चीज बता दू, प्रियंका जी कि, काउंसिलिंग सबसे बड़ा पारट है, दवाई से जाना काउंसिलिंग एक पारट है, विलिव सिस्टम जिसे हम कहे सकते हैं, माली जे, उसको ठीक करना है, तो सबसे पहला पारट है, कि उसके एक्छा के बिरुद्ध कोई काम ना हो, जैसे माली जे उसको अगर एक बज़े लग गया, कि मुझे अभी एक बज़े खाना चीए, तो आपको देना ही पड़ेगा, और आप उससे जितने ही निकड़ जाकर कितना भी अच्छा कोगे, उसको हमेसा बुरा ही लगए, यह सीजोफोर्निया है, ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम है, उसमें एक जिद्ध पना भी आजाता है, हाई, इरिटेशन आजाता है, स्वामी जी, अगर हम बात करें कि किन-किन लोगों को यह बिमारी हो सकती है, य जिस तरीके से किसी बच्चे को मा के गर्व में आने का योग बन गया, और मा बाप दोनों फ्रस्टेशन में है, या मदर खाली ज्यादा फ्रस्टेशन में है, साथ में फिवर आ गया, तो उसके बाद उसके अर्ष्णावी का विकाश नहीं होगा, एक लिमिट के बाद उस किसी जो फुर्णिया के बीमारी के कारण 80% पेरेंट्स होते हैं, हम इस पर बात करेंगे स्वामी जी लेकिन उससे पहले कॉलर से बात कर लेते हैं, नमस्कार, स्वागत है आपका, हलो, जी नमस्कार, अपना नाम बताईए, मैं अनीता बोल रही हूं पथान कोट से, हैं, आपको समझया, यह अभी दो महने अल्मोस हो गया है, उसमें एक बड़ा नौड्यूल है, और दो-तीन छोटे हैं, और लेफ्ट में भी एक छोटा है, जी विल्कुल आपको समझया, इसके लिए हम खाली इनको फोन पर कुछ चीजे नहीं बता सकते, इसके लिए इंको से प्रत्यक्ष मिलना पड़ेगा क्योंकि जो नोडिल से उसके अलग-अलग रिजन्स हैं और मैं चैनल पे नहीं बता सकता हूं इसलिए उनको एक बार आप हमसे मिलना पड़ेगा ठीक हो जाएंगे मेरा वाद है स्वामी जी अपने विशे पर आते हैं हम बात कर रहे थे सीजोफोर्निया और आपने बताया कि उसका मुख्य कारण सबसे बड़ा पेरेंट्स होते हैं तो आप ये कैसे कह सकते हैं क्यांकि मेरे सव जावी चलते मैं किसी अब प्रभावित नहीं करता है एक इंसान जब जरूर्वस से जादा उदा उड़ान करता है तो परिवार से बाग जाते है और उंकामाता किसको निया है फैमलीज के लिए और एक परिक्रियाओं के दोरान यही होता है कि जब पत्नी की होप उसके हीरा पन्ना मोती से नहीं है। फेमिली में अंडरिस्टेंडिंग इस मोस्ट वें सक्सेस्फुली लाइफ से होता है। अब यहां ब्रांडिंग हो जाती है। जोसे एक बच्चा है गलती से खेलते खेलते उसने एक कप फोड़ दिया। नेक्स्ट विक में फिर चाह उठा और एक और कप फोड़ गया। वो जान बुच कर नहीं कर गिर गया। लेकिन उसके नाम से आपके ब्रांडिंग हो गई है। तू तो चाह ही फोड़ता है। कभी अच्छा भी करेगा। तेरे में तो ऐसा है। लेकिन आप धीरे धीरे आपकी ब्रांडिंग उसके लिए बैड है। तो उसकी ब्रांडिंग आपसे बड़ी हो गई। इसलिए वो धीरे धीरे नेगलेट होते होते चला जाएगा। और हमारे ब्रेन का जो नेचर है। अगर हम positive सोचते हैं तो positive energy generate करता है। और जब हम negative सोचते हैं तो negative energy generate करता है। अगर आप किसी भी विसेपे continue 10 days से ज्यादा negative कर देंगा आपको निद्रा हो जाएगी। निद नहीं आनी है आपको, आपको मानसिक पीडा हो जाएगी। आपका BP down होने लगेगा। आपका prostate बढ़ जाएगा। रिजन कुछ भी नहीं है। रिजन सिर्फ मानसिक पीडा है। इसलिए parents को सबसे पहले बच्चों को एक ऐसा peaceful climate देना चीए। उनको समझाने का भी तरीका है। आप यह करोगे जैसे एक पॉपलोन ने लिखा है। विद्वानों को पढ़ना चीए। उसने लिखा है कि ग्रीट फेक्टर एंड फिराफ्लास 2.0 is most your successfully life। एक मा बच्चे को मीठा खिलाती है। जब फुंशी आती है। मत खा। फुंशी आजाएंगे। और अगर उसे ताकत कराने तो वदी बादाम खाएगा तभी तो ताकत आएगा। तो वह क्लाइमेड वैसा जनरेट होना चीए। तो मेरा मुल का हर पेरेंट्स से हर माबाब से हाथ जोड़कर एक निवेदन है। अपने बक्चों को समझिएं, अपने पत्नी को समझिएं, अपने बच्चे की इक्छाओं का मर्दन ना करिये। क्योंकि उनकी इक्छाओं का मर्दन ही उन्हें सिजोफोर्णिया की तरफ ले जाएगा। वह आप से निगेटिव हो जाएंगे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो अपना बुड़ापा खराब कर लेंगे, क्योंकि बच्चा एरिटेड रहेंगे, मानले एरिटेशन में जा रहा है, बाइक चला रहा है, पता लगा कही तुक गया, आप मांसीर को शेपीडित हो रहे हैं, जा रहे हैं, पता लगा कही खुछ हो अपनी समस्या बताईए, क्या जानना चाहते हैं, आप सवामी जी से? जी मैं ये पेट की बिकार की बारे में जानना चाहते हैं, हां जी, बिलकुल बताईए, क्या प्रॉब्लम है आपको पेट में? पेट आनना हमेशा कब जी रहती हैं, जी, देकि ऐसे आप गंगा सागर की आपकी आवाज भी बोस चीज बता रहे थी, साइको का एक पार्ट है, कि जब आप हेलो बोलते हैं, और नमस्ते करते हैं, तो आपकी पूरी लाइफ एश्टी सामने आ जाती है, और अगर पढ़न उनको LFT और KFT चेक कर लेना चाहिए, आप खड़े होकर के पानी मत पिया करिये जरासा, और mentally एक ही भी से पर ज्यादा सोचा मत करिये गंगा सागर जी, बाकी आप हमारे हां से दवा मंगा लेजिए, कॉर्ष्टिप्यूशन का प्राबलम में इतना बड़ा इश्व नहीं ह तो गंगा सागर जी आपने सुनाओगा, स्वामी जी ने आपको क्या-क्या समस्या के समाधान बताए हैं, तो आप उनको अपनाईए, निश्यत ही आपकी जो भी बिमारी है, कब्स की जो भी प्राबलम है, वो सॉल्व हो जाएगी, स्वामी जी बढ़ते हैं विशे की ओर, अगर हम सीजोफोर्निया के लक्षनों की बात करें, तो क्या-क्या लक्षन हमें देखने को मिलते हैं एक सीजोफोर्निया के पेशेंट हैं? जैसे इसके समझ में आ गया मन के, कि हाँ बही चलिए, उसने ही आरोप लगाना है, उसने ही सजा देनी है, पूछना भी नहीं रिजन क्या है, तो ये संकेत तो बस है कि जैसे थोड़ा-थोड़ा सा, फिर भी मेरे दर्शकों से निवेदन आप देखिए, कि थोड़ा- अलग रहने लगे, खाने से उसका मन रूट जाए, और अपनों से गेर जो आदमी प्यार से बात करें, उसके प्रती अठ्रेक्ट होने लगे, आपकी हर बातों को उल्टा रियक्ट करने लगे, तो उस समय तो आपको ये समझ आना चाहिए, कि अब मुझे इसे समझने की जर है, हम आप भी जैसे वन साइड़ सोचते हैं, तो हैंग हो जाएगा, जैसे निगेटिव एनर्जी जनरेट होने लगेगी, निगेटिव एनर्जी जनरेट होती फेस की लू खतम, चेहरे पे ब्लेक्नेस अपने आपागे, कितना भी सुन्दर गोरा हो लेकिन अगर मेंटली है, तो चेहरे पे ब्लेक्नेस, स्वाभाविक है, चेहरे पे जुरिया आने लगेंगी, तो इसलिए पहला लच्छन तुए है, और ऐसे पेसेंट को खास तोर से अकेले में नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है, स्वामी जी बात करेंगे इस पे और भी, पहले कॉलर से बात कर है, स्वामी जी अगर हम इसकी जानकारी प्राप्त करना चाहें, जैसे के सीजोफोर्निया का पेशेंट हमारे धर में हैं, और हम जानना चाहते हैं, कि उसको क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही है, तो हम किस तरीके से जान सकते हैं, उन पेरेंट्स को कुछ बताईए, देख भावनात्मक हो जाएगा, वो छूटी-छोटी चीजों को हाडली दिल पे ले लेगा, मैंडली ले लेगा, उस पे सोचने लगेगा, और वो एकांत मे रहने लेगा, तो कभी भी सीजोफोर्निया के पेशेंट अगर आप समझ गें, तो उससे कोई भी बात पब्लिकली ना क और यही चीज है, मतलब अगर हमारे आधार से, जो मेरा अनुभव है ऐस तक का, सीजोफोर्निया के पेशेंट को लगवग 40 दिन तक, एक क्लाइमेड में रख दिया जाए, और उसके साथ इस्प्रावड है, निट्रेसेस फूर्ट है, ब्रेन टॉनिक है, इम्मुनिटी प इतने बज़े आपको उटना है, इतने बज़े खेलना है, इतने बज़े यह काम करना है, तो उस तरीके से उसको काफी कुछ लाब मिल जाएगा, अब होता कहा है, पेसेंट बिगड़ते कैसे है, आप यहलोपैत में डॉक्टर के पास ले जा रहे हूं, आप उको क्या दे स्लीपिंग डोज दे रहे है, और कोई दवा नहीं उसके पास, उतने स्लीपिंग डोज दे दिया, श्लीपिंग डोज होने के बाद, अगर आप नीद में सोये हों, गहरी नीद में, और अचानक कोई आवाद देजाए, प्रियंका उठी है, तो साहद आपकी पूरी बड़ काम करी है, जब तक आप हमारा प्रोड़क्त नहीं मंघवापा रहे हैं, तब तक अंजीर को चार अंजीर लेजिए दूद में विगा करकर के दोनों समय आप लेते रही है और तेल सरसो का तेल सीरिफ तलवे में रगणना है लेकिन उसको जब रगणना हो तो हतेली नहीं तामबे के किसी कटोरी से रगणना हो तो उसमें ब्लेकनेस आजाएगी और उससे आप बाद में फोन कर लेना बच्चे बता देंगे ऐसे मेरे हां दवाईया सिर्फ 11,000 रुपे की एक बार मेंबर्सीप ली जाती है और ठीक होने तक पर्मानेंट आपको मेटसीन फ्री आफ कास्ट दी जाती है और इसमें क्या यलोपेत में जैसे कुछ कंपनियां मेमो टे लेकिन किसी भी चून के साथ जब बाइंडिंग एसेंट अटेज होता है तो उसका रिजल्ट सुनने हो जाता है इसलिए ऐरवेद में अगर सुध रिजल्ट चाहिए तो चून और क्वात का ही मिल सकता है मैं अपने दर्शकों से कहना चाहूंगी दर्शकों अगर आप किसी बिमारी का इलाज पाना चाहते हैं और आप किसी बिमारी से ग्रसित हैं उसका इलाज आपको नहीं मिल पा रहा है तो आईरवेद में हर बिमारी का इलाज संभव है तो निश्यत ही आप हमें कॉल आतार आपके टीवी स्क्रीन पर दिखाये जा रहे हैं, आपको स्वामी जी की सला, स्वामी जी का मार्ग दर्शन जरूर प्राप्त होगा, फिलाल यहां रुखते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद सीजोफोनिया पर और भी बाते करेंगे, रुखते हैं एक 9923020287, 9821201498, अक्षत फूड प्रोड़क्ट को चाहिए संपुन भारत में फ्रेंचाईजी वर डिस्टिबूटर संपर करें, 9923020287, 9821201498, हल्दी जीरा, मेर्च, धनिया, हींग और गरम मसाला, अक्षत मसाले, शुधता की पहचान, स्वाद और सेहत में सब से आए, अक्षत मसालों की होम डिलेवरी के लिए संपर करें, हमारा नंबर है 9923020287, 8860867515, ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, आरोगे ब्रहमान में, और मैं हूँ आपके साथ प्रयांका शर्मा, हम बात कर रहे थे सीजोफोर्निया की बिमारी पर, स्वामी जी मैं आपसे जाना चाहती हूँ कि आयू का भी इसमें कोई योगदान होता है, कि हम एज को लेके भी डिफाइन कर सकते हैं, कि वो सीजोफोर्निया का शिकार हो सकता है, एक एज लिमिट होती होगी इसमें? मूलता ये इसफेक्ट को देखा जाजाता है, क्योंकि आयू कि अगर बात करें, तो आयरवेद का प्रतम सूत्र ही है, कि आयू वला है, यसोवर्चा, प्रजापासुनिवसुनिचा, ब्रह्म प्रग्याम नो देही, तम देही, पनस्पती, बच्चा, मतलब आप साथ साल के बच्चे को सीजोफोर्णिया में केरिफारण नहीं कर सकते हैं, कि इसे हो सकता है, बच्चे को जब आप कोई काम करवाओगे, तो उसको जैसे उसकी इच्छाओं के पुरुध हो जाना, उसको मेंटली डिप्रेट होना, इस्टेज देना, उसका बच्चपन, उसकी अप्र बच्चे से कंपियर कर रहे है, उस बच्चो को अच्छा खानपान मिल रहे है, आठ साल का बच्चे है, और छोटा बच्चा है हमारा हम उसको नहीं कर पाए, यनि वो इस्ट्रेस में है, अगर ये कांटिन्यूटी में रह गया, सही समय पर नहीं समझाया, तो भी स्योफोर हम बच्चपन पर भी स्वामी जी बात करेंगे, उससे पहले एक कॉलर से बात कर लेते हैं, नमस्कार, स्वागत है, आपका अपना नाम बताईए, राजेश, जी राजेश जी, कहां से बोल रहे हैं आप, डाली के, बताईए, अपनी समस्या बताईए, स्वामी जी को, वो मेंटेली होने से बिपेन्ड अनिद्रा होने से बहलों है, जाधा नीद नहीं हो जाता है, जाधा मिल त्याग नहीं और बद्ध कॉष्टताओं से भी हो जाता है, यह हमारे branch से दव गायी हैं, कुछ दो हो ने ऐसा कि है कि ऑक क्ष्टरनल चीजा लगा कर थोड़े दिन अ आप हर कोई यूज़ कर सकता है अक्तर मेरे लोग बोलते हैं स्वामी जी आप फार्मुला मत बताया करो प्रोड़क्त नहीं बिखता है क्योंकि लोग इसी से ठीक हो जाते तो आगे आटर नहीं करने तो मैं यह चाहता हूं कि मेरे आपर कॉल भी तभी करो जब प्रीपियर हो कि दोनों समय आप मसास करते रहें इसको बाद में गरम पानी से दो लिजे एक गंटे के बाद 15 दिन बाद आपका यह सरकल नहीं रहेगा लेकिन यह पर्मानेंट क्योरेवल नहीं है क्योंकि यह इंटर्नल मेडिशिंग के सिवाय पर्मानेंट नहीं हो सकता है स्वामी जी विशे क्यों बढ़ते हैं हम बात कर रहे थे बच्चे के बच्चपन में आई तनावों के बारे में कि अगर उसके बच्चपन में तनाव आता है तो वो सीजो फोर्निया का शिकार हो सकता है मतलब मेंटली डिप्रेशन से, इस्टेस से, या इच्छाओं के बुरुधना होने से, जैसे बच्चे का बच्चपन, मतलब वो लाइफ का मेकिंग है, जैसे मदर इस लाइफ पिलियर, फादर इस सपोर्टर, तो वहाँ पर डिपेंड करता है कि दोनों ने बच्चे को किस कं लग जाती है, सर लगने के बाद जो हमारे सिक्ट टो बनना ही है, एक इस प्रेक्ट के बाद, अगर वो खोड़ा हो गया तो एपिलेप्सी भी हो सकती है, बच्पन में चोट लगे, आपको पता निये, क्लोथ हो गया तो ब्रेन में ब्लड सर्कूलेशन बंद हो गया, तो म बाकि इसका सीधा सीधा रिलेशन दो चीजों से है, सीजोफोर्निया का रिलेशन डाइजेस्टिव सिस्टम से है, हीमनेटी पार डिफिनेंसी से है और ब्रेन से है, ब्रेन टॉनिक अगर सही है, ब्रेन लार्वा सही बनेगा, ब्रेन लार्वा एक ऐसी चीज है कि जैसे प जैसे एक कुमहर ने पहले चिलम बनाया, गाजा पीते ना बाबा लोग उसने आकार दिया एक चिलम का, फिर उसका दिवाग बदल गया, उसने मटके का आकार दे दिया, मिट्टी ने पूछा कि आप तो पहले चिलम बना रहेते, अब इसे मटका कैसे बना दिया, बोले मैं च तो तू भी सीतल रहेगा, और पानी पीने वाला भी सीतल हो जाएगा, यह लौजिक होती है परिवार में, बच्चे का वो मेकिंग है, बच्चे के लाइफ का वो ट्रनिंग पॉइंट है, उस समय उसको जैसा बनाना चाहेंगे, वो ऐसा बन जाएगा, और मेडिकल साइंस क तो हमारे बच्चे को हमी कियर कर सकते हैं, इसलिए बच्पन अगर स्टेश फूल गया है, तो बुडापा तो जा नहीं है, आये कॉलर से बात करते है, स्वामी जी, नमस्कार, स्वागत है, आपका अपना नाम बताईए, मेरा नाम आर्की सैनी है, रामपाल सैनी, कहां से ब जी, बताए अपनी समस्या, बताएए, मेरी समस्या यह है, कि मैं कुछ एक साल से देख रहा हूँ, कि मेरे फेस पे, जगे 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 जो सोब प्लेस होता है, वहां पे फूंसी निकलाती है, यह मेरी समस्या है, कि और मैं नेर के प्लेस, भीन सी, आपके उम्र क्या है, आपके चेरे पर कभी कभी पिंपल्स यानि बारिक बारिक फुंसिया आजाती है वो फुंसिया पक करके खतम हो जाती है फिर बाद में दूसरी आजाती है यह रक्त दोस है और इसके लिए आप जो है औसधिया मंगा लेजिए और जब तक आप एक काम करिए दो लीटर तामबे के बरतन में दोसो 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 यानि समान मात्रा में हरा वहरा और आउना खड़ा डालिए चार उद्राक्ष के दाने डालिए पानी भर दीजिए उसको और 48 गंटे के बाद उसमें से एक गिलास पानी पीना और एक गिलास डाल देना रोज ऐसे चान करके 31 दिन कर लेना यह आपके जो है ना मल सूख करके आतों में चिपक जाने से यह रक्त दोस बन गया है और बहुत ही जल्दी ठीक हो जागा और इच्छा हो तो दवाया भी म साथ संभव है आप फोन उठाइए हमें कॉल कीजियो नंबर्स पर जो लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर दिखाया जा रहे हैं आपको स्वामी जी की सलह सरूर प्राप्त होगी स्वामी जी बढ़ते हैं विशे की ओर हम बात करें सीजोफोर्निया के बारे में तो मैं आपके ब्रेन को हैंग कर देना बिल्कुल और जब वो जैसे एक तरीके से रखत संचार रुका और एक बार स्पीड ली आएगा तो एरिटेशन और सीजोफोर्निया के पेशेंट के ब्रेन में बिद्धुत तरंगे अतिस्साय बनती हैं ज़रूर से ज्यादा बनती है आरो आरोग ब्रह्माड में इसका 110 परशेंट हैं और उसके बारे में मैं लोगों को बता भी देता हूँ क्योंकि कोई भी जैसे सांत कृतिक, स्वाहितिक, अध्यात्मिक और वेदान्त की बात नहीं कि अगर आप किसी मंत्र का जब कर रहें तो मंत्र का अर्थ जरूर जान और अगर कोई मेडिसिन खा रहें तो उसके रूल रेगूलेशन उसके अंदर इंग्रीडेंस और उनके इफेक्ट्स जरूर जान लीजिए नहीं तो छती होती है तो आरोग ब्रह्माड में हम सबसे ज़्यादा इसमें मात देते हैं ब्राम्भी को ब्राम्भी पास प्रकार स्वामी जी मारपस समय बहुत कम है शौर्ट में हम बता देते हैं कि अगर आप किसी बिमारी का इलाज पाना चाहते हैं तो आरोग ब्रह्माड में उसका इलाज संभव है और 110 प्रतीशत इलाज संभव है स्वामी जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने दर्शकों को आज किस तरीके से किया जाता है उस बाचीत पर हम चर्चा करेंगे पर आज के कारेक्रम में बस इतना ही तो मुझे दीजे आ गया नमस्कार अक्षत फूड प्रोडक्ट को चाहिए संपुन भारत में फ्रेंचाईजी वर डिस्टिबूटर संपर करें डबल नाइन टू थरी 020287 9821201498 हल्दी जीरा, मेर्च धनिया, हींग और गरम मसाला अक्षत मसाले, शुद्धता की पहचान, स्वाद और सेहत में सब से आएंगे अक्षत मसालों की होम डिलेवरी के लिए संपर करें हमारा नमबर है डबल नाइन टू थरी 020287 डबल एट सिक्स जीरो एट सिक्स सिक्स सेवन फाइवन फाइव रम्हंड आयरुवेदा लेकर आए हैं सभी रोगों के लिए अचूप दवा सभी साध्य और असाध्य रोगों के लिए पाएं आजीवन दवाओं का लाब मात्र 11,000 रुपए की लाइफ टाइम मेंबर्शिप के साथ मेंबर्शिप लेने के लिए आथार कार्ड होना अनिवारे हैं आधिक जानकारी के लिए संफर्क करें हमारा नंबर है 9371-792268 9158-596974 7057664735 9049-324283 मेंबर्शिप के लिए आप हमारे बैंक अकाउंट में भी राशी कोट डिपॉजिट कर सकते हैं हमारा अकाउंट नंबर है 7011-92373 कोटैक महिंद्रा बैंक हमारा आयवस्सी कोट है ककबीके 0000697 शिवाजी नगर, जलगाउं, महराष्ट पिंकोट 425-001 प्रम्हन आयुर्वेद फार्मसी जनसेवा में समर्पे